Hello guys, welcome back to my YouTube channel Naaz beauty and mehndi. मैं हूं नाज। गाइस आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं oziva के ये दो प्रोडक्ट जो मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूं। तो गाइस सबसे पहले मैं यहाँ पर बता दूँ, दो माचाज हैं मेरे पास यहाँ पर और दो बायोटीन्स हैं। तो गाइस oziva के प्रोडक्ट आपको पता ही है, इनके अंदर कोई केमिकल वगैरह बिल्कुल भी नहीं होता, बिल्कुल ज़्यादा नेचुरल प्रोडक्ट्स होते हैं। गाइज़ यहाँ पर matcha आपको दिखा रही हूँ, आपकी skin pigmentation and dark circle के लिए है ये। 137 इसके अंदर जो है एंटीऑक्सीडेंट्स हैं, प्लांट बेस्ड है गाइज़, ये बहुत ज़्यादा नेचुरल है। सबसे पहले मैं यहाँ पर बताती हूँ गाइज़, इसके इंग्रेडिएंट्स बहुत अच्छे हैं, बिल्कुल नेचुरल है, बिल्कुल नेचुरल। गाइज़ यहाँ पर आपको बताया गया है, मेंशन किया गया है कि आप इसको कैसे इसका इंटेक कर सकते हैं। गाइज़ ये सिर्फ वन स्कूप आपको 150 गर्म पानी के साथ लेना है, हॉट वाटर के साथ। गाइज़ यहाँ पर मैंने दो फिनिश किए हैं, एक्चुअली एक बिल्कुल कंप्लीट फिनिश किया है एंड अभी भी एक थोड़ा सा बाकी है, वो हफ्ता या दस दिन तक मैं उसको कंप्लीट कर लूँगी। ये देखिए बॉक्स बिल्कुल खाली है। नेक्स्ट गाइज़ ये देखिए इसके अंदर से थोड़ा प्रोडक्ट मैं आपको दिखाती हूँ। ग्रीन कलर का एक पाउडर टाइप का होता है जो आपको सिर्फ थोड़े से गर्म पानी में मिक्स करना है, वन स्कूप, एंड उसको एंजॉय करना है। आफ्टर लंच या आफ्टर ब्रेकफास्ट आप इसको ले सकते हैं। इसके साथ गाइज़ आपको 45 मिनट या 30 मिनट एटलीस्ट एक्सरसाइज वगैरह करनी पड़ती है, कोई भी फिजिकल एक्टिविटी आप कर सकते हो। गाइज़ अगर आप इसको लेने के लिए सोच रहे हैं तो आप इसको ले सकते हैं, बट गाइज़ मैं आपको पर्सनली बताती हूँ कि इसने मेरी स्किन के ऊपर कैसा वर्क किया है। इसको ख़रीदने से पहले आप मेरी वीडियो को प्लीज़ पूरा कम्प्लीटली देखिएगा। दो मैंने क्यों फिनिश किए हैं, थ्री टू सिक्स मंथ में आपका रिजल्ट, इसका विजिबल रिजल्ट्स आपको देखने के लिए मिलेंगे थ्री मंथ के बाद। थ्री मंथ तक आपको कोई चेंजेस नहीं आएगा जो मेरे केस में हुआ वो सबकी बॉडी और स्किन गाइस अलग होती है, तो इसलिए सबके ऊपर सारी चीज़ें जो है सेम वर्क नहीं करती।
ऐसे हुआ।
इसका रिजल्ट गाइस मैं आप लोगों से शेयर करूंगी वीडियो के लास्ट में, इसने मेरे ऊपर वर्क कैसे किया, कैसे वर्क नहीं किया। नेक्स्ट गाइज यहाँ पर शेयर कर रही हूँ biotin. Biotin तो गाइज सभी को पता है आपके बालों के लिए कितना अच्छा होता है। इसके साथ गाइज जो है आपके बाल है ना बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्गर एंड हेल्दियर बन जाते हैं।
हैं।
oziva का प्लांट बेस्ड biotin जो आपके स्पेशल आपके हेयर के लिए बना है एंड गाइज आपकी स्किन पे भी ये थोड़ा बहुत वर्क करता है, इसके ऊपर मेंशन किया है। बट गाइज इसके साथ जो है ना ये आपके नेल्स के ऊपर भी वर्क करता है, आपके नेल्स भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्गर बन जाते हैं।
काफ़ी ज़्यादा इसका बेनिफिट आपको मिलेगा, आपको थ्री मंथ के अंदर ही इसका बेनिफिट मिल जाएगा। प्लांट बेस्ड biotin का ये oziva का प्रोडक्ट है गाइस। कैसे इसको यूज़ करना है, किस तरह यूज़ करना है, लंच के बाद, डिनर के बाद, मॉर्निंग में, सब कुछ इसके ऊपर मेंशन किया हुआ है। दो बॉक्स ये देखो बिल्कुल खाली हो चुके हैं, एम्प्टी। ये देखिए मैंने थोड़ा सा प्रोडक्ट आप लोगों के लिए दिखाने के लिए रखा था, थोड़ा सा ये पिंक से शेड में आता है। इसको आप नॉर्मल वाटर के साथ ले सकते हैं, 150 एम एल के साथ वन एंड हाफ स्कूप आप इसको ले सकते हैं। आफ्टर लंच ले लीजिए या आफ्टर ब्रेकफास्ट इसको ले सकते हैं। इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, थोड़ा खट्टा मीठा टेस्ट है, काफ़ी मेरे को टेस्टी लगा ये वाला।
ओवरऑल वर्क काफ़ी अच्छा था biotin का मेरे बालों के लिए एंड मेरे नेल्स के लिए, दोनों ही चीज़ें इसने मेरे अच्छी कर दी है, काफ़ी अच्छे ज़्यादा ग्रोथ हो गई थी। गाइज अब बात करती हूँ matcha plus की। matcha plus भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा मुझे, थोड़ा सा टेस्ट मुझे उसका अजीब सा लगा तो बट स्टिल वर्क उसने किया है। मेरे डार्क सर्कल वगैरह की काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स जो है इससे मेरी कुछ हद तक रिड्यूस हो चुकी है, बस थोड़ी सी पिगमेंटेशन जो है अभी मेरे लिप्स के अराउंड बाकी है। तो गाइज़ मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।